चार लाग 75,000 विद कार्डियो सेक्षन जो हमारा जिम सेट अप पैगिज है एक्च्वल में कौन-कौन से एक्ट्यूपमेंट आएंगे और उसकी थोड़ी डिटेल के बारे में मैं आपको बताऊंगा तो आप वीडियो के अंतक बने रहे हैं हलो फ्रेंड्स वेल्कम तो अलीना स्पोर्ट्स चार लाग 75,000 विद कार्डियो सेक्षन जिम सेट अप पहले हम बात करते हैं डिटेल में कि कौन-कौन से हम मटेरियल यूज़ करते हैं और क्या-क्या मटेरियल होता है तो फर्स्ट अपोल बात करते हैं फर्स्ट नमबर पर पाइप की तो पाइप अपोलो ब्रेंड कंपणी का है और टू बाइफ ओर रैक्टेंगल पाइप है बारा गेज का है और तू पॉइंट फाइफ थिकने से बीड़स आस daha है पांच एम्म का वायर है और इमपोर्डिद है यह वायर सहं बात करते हैं वायर लोग वायर लोग होता है यह भी इंपोर्डट है SKF के bearing installed होते हैं इसके अंदर in the और नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं कवरिंग की मशीन की तो मशीन के कवर लेजर making है यह । यह दिजाइन देख रहे हूँ और सब लेजर कटिंग है और इसके ऑपर यह सिरीज का नाम भी लिखा हुआ है यह भी laser cutting है next अगर हम बात करते हैं weight stake की 80 kg weight stake हर machine के अंदर ही set up माएगा और imported weight stake है यह next अगर हम बात करते हैं grip की तो grip इसके अंदर imported है और grip cap aluminium metal है यह भी imported है नेक्स्ट अगर हम बात करते है nut bolt की तो नेट बोल्ट भी इसमें लोकिंग वाले नेट बोल्ट आएंगे और नेक्स अगर हम बात करते हैं इसके कलर की, तो कलर पोडर कोटिक, हाई ट्रीटमेंट प्रोसिस पर इसका कलर है, कलर आप कोई भी अपनी चोईस के मुताबिक ले सकते हो, जो भी आपको कलर पसंद हो, तो वो चेंज करा सकते हो, पूरे जिम में, तो थोड़ा-थोड़ा मैं आपको आगे भी जान करी दूँगा, वीडियो के साथ हमारे बने रहे हैं, फर्स्ट हम बात करते हैं, पैकडेक फिलाई रियल डैट की, तो यह पैकडेक फिलाई है, तो इस पैकेज में यह आईगी पैकडेक फिलाई, इसका आप बिजाइन देख सकते हो, कलर देख सकते हो, कलर पोडर कोटिंग है, शीट बहुत बहुत बहतरीन क्वालिटी की, हाई क्वालिटी की सीट है, इसके अंदर, लेजर दुआरा कटिंग है इसकी, नेक्स्ट आईगी इसके अंदर, लेट पुल कटिंगे और यहां हम हैंडल लगने के लिए रवल लगाते हैं आप इसमें देख सकते हो ताकि कलर डैमिज ना हो फुट रेस पर मिलबल लगाते हैं ताकि कलर डैमिज ना हो और हैंडल सोलिर रोड का है यह तो नेक्स्ट आई कि हमारी सेट अप में लेट कर लेग एक्षेंशन यह भी लेग एक्षेंशन पोजिशन में आप इधर से सीट मुझ कर सकते हो इसे नौप को लगा खेंच करके यह लेग कर लो जाएगी फोर्म रोल इसमें भी बहुत अच्छी क्वाल तो इसका आप ओवर्वीव देख सकते हो अभी यह शोल्डर पोजिशन में मैं आपको इसको फ्लैट करके दिखाता हूं इधर से यह नौप पुश करके आप इसे फ्लैट कर सकते हो और एकलाइन पोजिशन में भी हांसे कर सकते हो और इधर से ही है आप हैंडल अपने जरुत के हिसाप से अड़ेस्ट कर सकते हो एटी केजी वेट स्टेग है इसके अंदर भी नेक्स्ट आएगी हमारी स्मित मशीन विद स्कॉर ट्रैक यह स्मित मशीन है आप साइड से कवरिंग देख सकते हो लाइनर बेरिंग रोड है और यहां पर हमने निडल बेरिंग लगा रखे हैं फ्लोर से थोड़ा सा ऊपर है और पाइप के आप आप आपको मैं पहले बता चुका हूं बहुत ही बेस्ट कालिटी की शिद माखे है त बहुत ही तया क कर कि बारे में आप को बचा चुका केविल क्रोस आपके पास अगर इस पेस अच्छा है तो आप केविल क्रोस ले सकते हो सेम प्राइज मी आएगा ये भी और इसकी अगर लेंथ की हम बाज करते हैं तो बारा फिट लंबा इसका लेंथ है और 80 kg वेट स्टेक इसके अंदर आएगा बहुती प्रीमियुम लुक मे आता ये नेक्स्ट आएगे हमारी लेट प्रेस 45 डिगरी में लेट प्रेस है ये आप इसकी जगह चेंज करा सकते हो अगर आपको लेट प्रेस भी धेक स्वाट की जरूरत है तो इसमें भी हमने वेट के ओप्शन दो साइड दे रखें एक इस साइड और एक इस साइड 600 kg क इसकी कैपिसिटी है सीट अड़ेस्टेबल है आप अपने जरूरत के हिसाप से सीट अड़ेस्ट कर सकते हो और हाड करूम इसमें इंपोर्टेड रोड है और लाइनर बेरिंग पर है ये साइड से आप इसके कवर का वो देख सकते हो बहुती प्रेमियम लुक है इसका और बहुती हैवी क्वालिटी में 600 केजी किसकी कैपिसिटी है नेक्स्ट आएगी हमारी ओलंपिक फ्लैट बैंक इस्टेंडर साइज पर मैकिंग है इसकी और बहुती हैवी क्वालिटी में इसकी कूशनिंग वगरा है हर मशीन के इसके फुट्रेस पर हम रबर की फुट्रेस लगाते हैं ताकि इंजरी ना हो किसी के और फ्लोर मैट आपका खराब ना हो डबल रोड इसके अंदर साइड में आपको वेट होल्डर दिया जाएगा ताकि एक्स्ट्रा वेट आप इस पर इसली केरी कर सको नेक्स्ट आएगे हमारी ओलम्पिक इकलाइन बेंच यह भी स्टेंडर साइज पर मेकिंग है और डबल रोड होल्डर है इसके अंदर इसकी यह सीट अड़ेस्टेबल है आप अपनी जरुत के हिसाप से सीट अड़ेस्ट कर सकते हो इंपोर्डेड नोप से इसके अंदर यह यह भी हमने रबल दे रखा इधर ताकि कलर डैमिज नहों और पीछे सपोर्टिंग के लिए जो देते हैं यहां भी हमने रबल लगा रखा है नेक्स्ट आएगे हमारी ओलम्पिक डिकलाइन बैंच इसमें भी रोड रखने के डबल दे रखें और एक्ट्रा वेट करने के ृड के लिए औलम्पिक बेंच में हर बेंच में आपको मिलेगा और अगर हम इसके फॉर्म रॉलज की बात पर्ते इसको और इस पर बहुत सारी exercise perform होती हैं तो अगर हम इसके गिरिप कैप वगएरा मैं आपको बता चुका हूं और इसमें हमने यह foot race के लिए SS metal का लगा रखाए ताकि color damage नहों next आएगी हमारी pressure curl bench यह भी बहुत best quality में standard size पर making है इसकी और Apollo brand का pipe है यह seat आप अपनी जरुत के हिसाब से adjust कर सकते हो अब down कर सकते हो next आएगी हमारी abdominal bench abs crunch bench यह adjustable है आप अपनी जरुत के हिसाब से इसको adjust कर सकते हो आप इसका full overview देख सकते हो next आएगा हमारा shitted calf hammer यह आप इसका overview देख सकते हो यह भी जिम में include है setup में package में next आएगा हमारा utility stool यह दो पीस है setup में package के अंदर और दो आएगे हमारी simple flat bench आप इसका overview देख सकते हो standard size पे इसकी making है next आएगा हमारी super adjustable bench इस package के अंदर यह decline decline और flat position में हो जाती है आप इसे adjust कर सकते हो और यह front seat भी आप इसकी आगे वाली seat भी adjust कर सकते हो अपनी जरुत के हिसाप से और आप इधर से यह पकड़के remove भी कर सकते हो इसको कहीं भी easily ले जा सकते हो next आएगा हमारा dumper lag six feet इसकी length है और three tier में आप इसमें 300 से 400 kg डंपल केरी कर सकते हो एक्सम बात कर दें कार्डियो section में कि इस package में आपको क्या-क्या मिलेगा कार्डियो में तो यह third trade मिले इसके अगर हम net weight की बात करते हैं तो 260 kg का net weight है और अगर user weight की बात करते हैं तो 200 kg का user weight है बहुत है heavy quality का trade मिले digital इसमें आपको यह screen मिलेगी और आप इधर से भी operate कर सकते हो इसको 20% decline है और 20 per hour km इसकी speed है running area बहुत अच्छा है इसका आप देख सकते हो बहुत है heavy quality का है 4hp commercial trade मिले next बात करते हैं इसके spin bike की बहुत ही अच्छी commercial spin bike है और 65 kg का net weight है और यह seat adjustable है आप अपनी जरुत के हिसाब से adjust कर सकते हो flywheel की अगर बात करते हैं तो 25 kg का flywheel है next हम बात करते हैं इसके weight की इस package में आपको कितना weight मिलेगा कितने डंपल और कितनी वेप पलेट मिलेगी तो 300 kg आपको डंपल मिलेगा बाउंसर डंपल है branding अलीना sports की मिलेगी आपको next में आता है weight plate तो weight plate भी आपको triangle की मिलेगी और अलीना sports की branding 300 kg बहुत ही हेवी quality की पलेट है next आती है हमारी ओलंपिक बार्बल ओलंपिक रोड है यह 30 mm की इसकी गिरिप है और 7 फिट की 4 पीस आएगी यह 5 फिट का एक पीस आएगा और 4 फिट के दो दो पीस आएगे और 4 फिट इसेट कर्लिंग रोड एक आएगी बहुत ही बढ़िया क्वालिटी की बेरिंग रोड है इसमें विद बेरिंग रोड है 300 kg की कैपेसिटी है अधित जानकारी के लिए आप हमारे दिये गए नंबर पर पोलर वोट्स अब कर सकते हो क्वाल पती है टोड़ा चिसेटी है क्वाल एक रिए बाधननी लोड है! क्वाल में विए की बाधनाने है लोड़ा पोल प्रौवरा है